ओम नमः शिवाय। आप सभी का हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। हमारे पौराणिक शास्त्रों में प्रदोष व्रत की बहुत महिमा बताई गई है। इस दिन भगवान शिव की पूजा प्रदोष काल में करने से सभी प्रकार के संकटों से मुक्ति मिल जाती है। तो आइए जानते हैं महादेव को प्रदोष व्रत के दिन किस प्रकार से प्रसन्न करें कि आपकी मनोकामना शीघ्र पूर्ण हो सके। सबसे पहले जान लेते हैं प्रदोष व्रत की तिथि और प्रदोष काल के शुभ मुहूर्त के बारे में। ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष का प्रदोष व्रत रहेगा 27 मई शुक्रवार के दिन। शुक्रवार का दिन होने के कारण ये शुक्र प्रदोष व्रत रहेगा। शुक्र प्रदोष व्रत को सुख और सौभाग्य के लिए, साथ ही वैवाहिक जीवन सुखद बनाने के लिए किया जाता है। त्रयोदशी तिथि प्रारंभ होगी 27 मई शुक्रवार की सुबह ग्यारह बजकर उनचास मिनट से और समाप्त होगी 28 मई शनिवार की दोपहर एक बजकर नौ मिनट पर। साथ ही साथ ये भी जान लीजिए कि त्रयोदशी तिथि में व्रत कौन सी तिथि को रखना चाहिए अगर दो दिन तक त्रयोदशी तिथि होती है। तो देखिए, कई बार लोग प्रश्न भी पूछते हैं कि क्या जिस समय से हमें त्रयोदशी तिथि प्रारंभ होती है उसी समय से व्रत प्रारंभ करना चाहिए। तो कोई भी व्रत सूर्योदय से ही प्रारंभ होता है, चाहे त्रयोदशी तिथि सुबह से प्रारंभ हुई हो, दोपहर से या रात से। ऐसे में आप त्रयोदशी तिथि का व्रत 27 मई शुक्रवार को सुबह से रखेंगे और शाम के समय प्रदोष काल में पूजा करने के बाद इस व्रत को आप मीठे भोजन से खोल सकते हैं, क्योंकि प्रदोष व्रत के दिन अन्न का या नमक का सेवन नहीं किया जाता है। प्रदोष व्रत हमेशा उस तिथि को ही रखना चाहिए जिस तिथि में आपको शाम के समय प्रदोष काल का समय भी प्राप्त हो रहा हो। ऐसे में क्योंकि 28 मई शनिवार के दिन भी त्रयोदशी तिथि है, लेकिन दोपहर के समय ही ये तिथि समाप्त हो जाएगी, ऐसे में आपको इस दिन शाम के समय प्रदोष काल का समय प्राप्त नहीं होगा। तो आप प्रदोष व्रत जो रखेंगे वो 27 मई शुक्रवार के दिन ही रखेंगे। कई बार लोग जानकारी के अभाव में अगले दिन प्रदोष व्रत रखते हैं, जिसका कोई भी फल आपको प्राप्त नहीं होता है। 27 मई शुक्रवार को सूर्योदय का समय रहेगा सुबह पाँच बजकर पैंतालीस मिनट और सूर्यास्त का समय रहेगा शाम सात बजकर दो मिनट पर। प्रदोष काल का समय होता है सूर्यास्त से 45 मिनट पहले और 45 मिनट बाद का समय, इसलिए 27 मई शुक्रवार को प्रदोष काल का समय रहेगा शाम छह बजकर सत्रह मिनट से सात बजकर सैंतालीस मिनट तक। इसी बीच के समय में ही, यानी कि छह बजकर सत्रह मिनट से लेकर सात बजकर सैंतालीस मिनट के अंदर अंदर ही आपको प्रदोष काल की पूजा समाप्त कर लेनी होगी। जो लोग वर्किंग हैं, काम के सिलसिले में घर से बाहर रहते हैं, ऐसे लोगों के लिए प्रदोष व्रत के दिन प्रदोष काल के समय पूजा करना कई बार संभव नहीं हो पाता है। तो ऐसे में देखिए, आप जहाँ कहीं भी हैं वहाँ पर प्रदोष काल के समय में यदि मुंह हाथ धोकर संभव हो तो आप भगवान शिव का मानसिक रूप से ध्यान करें। किसी भी विशेष मंत्र का, चाहे वो नवग्रह मंत्र हो, महामृत्युंजय मंत्र हो या ओम नमः शिवाय मंत्र हो, उसका कम से कम 11 या 21 बार आप सच्चे मन से जाप करें। प्रदोष काल के समय मानसिक पूजा आप भगवान शिव की करें। मानसिक रूप से आप भगवान शिव को जो भी फल फूल धूप दीप है वो नैवेद्य अर्पित करें। भगवान से क्षमा याचना करें कि हे प्रभु, आज मैं प्रदोष काल के समय प्रत्यक्ष रूप से पूजा करने में असमर्थ हूँ, इसलिए आज प्रदोष काल का समय बीतने के बाद भी यदि मैं आपकी पूजा करूं तो हे महादेव, आप तो दयालु हैं, आप तो भोलेनाथ हैं, आप मेरी की गई पूजा को जरूर स्वीकार कीजिएगा और मेरी जो भी मनोकामना है उसे पूर्ण कीजिएगा। इस तरह प्रदोष काल के समय अगर आप पाँच मिनट की भी या दो मिनट की पूजा भी मानसिक रूप से कर लेते हैं तो भगवान उसे भी स्वीकार करते हैं। अब बात करते हैं कि इस दिन कौन से विशेष उपाय करने चाहिए और किस प्रकार से महादेव को प्रसन्न करने के लिए पूजा करनी चाहिए। प्रदोष व्रत के दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर या सूर्योदय से पहले उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर साफ हल्के गुलाबी रंग के या सफेद रंग के वस्त्र धारण कर आपको पूजा की तैयारी करनी चाहिए। उससे पहले एक लोटा जल सूर्य देव को अर्घ में देना चाहिए। फिर आपको हाथ में जल या पुष्प लेकर भगवान शिव के सामने, चाहे मूर्ति हो या तस्वीर हो, सामने बैठकर आपको भगवान शिव के सामने इस प्रकार से संकल्प लेना है कि हे प्रभु, हे भोलेनाथ, आपको मेरा प्रणाम है। आज मैं श्रद्धा और भक्ति भाव के साथ ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष के शुक्र प्रदोष व्रत को धारण करने जा रही हूँ। आपकी कृपा से इस व्रत को रखने में मुझे कोई भी बाधा, कोई विघ्न ना आए। यदि आज मैं समय से पूजा ना कर पाऊँ या आपकी पूजा में मैं कुछ भी कम या अधिक कर जाऊं तो हे भोलेनाथ, मुझे उसके लिए क्षमा कर दीजिएगा। आप मेरी मनोकामना जरूर पूर्ण कीजिएगा। आप मेरे मन का सब हाल जानते हैं, मेरी सारी समस्याएं आपके चरणों में हैं। इस प्रकार संकल्प लेने के बाद आप भगवान शिव के चरणों में संकल्पित जल को अर्पित कर दीजिए। फिर एक चौकी पर, चाहे तो आप भगवान शिव की मूर्ति अगर आपके पास है तो मूर्ति की स्थापना करें, नहीं तो आप घर के मंदिर में जिस प्रकार से हर दिन पूजा करते हैं उस तरह से भी पूजा कर सकते हैं। समय यदि है, आसपास शिव मंदिर है तो वहां पर जाकर पूजा करना और भी अधिक उत्तम है। आज के दिन यदि शिवलिंग की पूजा आप करते हैं तो शिवलिंग का आप जल से, पंचामृत से, घी से, दूध से, दही से या फलों के रस से अभिषेक करें। अगर आप जल के अलावा किसी अन्य पूजन सामग्री से अभिषेक करते हैं तो सबसे आखिर में आपको शुद्ध जल से एक बार फिर से शिवलिंग का अभिषेक जरूर करना चाहिए। उसके बाद ही आपको चंदन का तिलक लगाना चाहिए या बेलपत्र, भांग, धतूरा जो भी आपको मिल जाए आप वो भगवान को अर्पित करें। आज के दिन सफ़ेद या हल्के गुलाबी रंग के फूल भगवान को अर्पित करना चाहिए। महादेव के साथ साथ माता पार्वती की पूजा करनी चाहिए। माँ पार्वती को आप हल्दी, कुमकुम, अक्षत अर्पित करें, उन्हें श्रृंगार आप कर सकते हैं, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि भोलेनाथ को हल्दी अर्पित नहीं की जाती है। प्रदोष व्रत में पूरे शिव परिवार की पूजा करनी चाहिए। अगर आपके पास शिव परिवार की मूर्ति या तस्वीर ना हो तो आप मानसिक रूप से भी शिव परिवार का ध्यान करके पूजा कर सकते हैं। आज के दिन नंदी बाबा की पूजा करना सबसे उत्तम फलदायी माना जाता है, क्योंकि नंदी बैल को, जिन्हें नंदी बाबा भी हम कहते हैं, उन्हें महादेव का कोतवाल समझा जाता है। भगवान शिव के पास जो भी मनोकामना है उसे पहुंचाने का जो काम है वो नंदी बाबा ही करते हैं। इसलिए प्रदोष व्रत के दिन, प्रदोष काल के समय आप नंदी बाबा की पूजा भी जरूर करें। नंदी बाबा को आप एक मुट्ठी अखंडित चावल यानी कि साबुत चावल और, और हरे मूंग जरूर अर्पित करें। आपकी मनोकामना भगवान शिव तक जरूर पहुंचेगी।
सुबह के समय आप भगवान शिव के जो भी मंत्र आपको आते हैं, चाहे ओम नमः शिवाय हो, महामृत्युंजय मंत्र हो या शिव रुद्राष्टकम का पाठ हो, आप इन मंत्रों का जाप करें। रुद्राक्ष की माला हो तो कम से कम एक माला किसी भी मंत्र के साथ आप जाप करें और फिर आप शिव चालीसा का पाठ करें, व्रत की कथा पढ़े सुने और आरती करके आप क्षमा याचना करें। दिन भर व्रत रखें और व्रत के दिन आपको ध्यान रखना है किसी दूसरे के घर का आपको न तो फल न पानी पीना चाहिए। अपना पूरा ध्यान भगवान शिव के चरणों में अर्पित करना चाहिए। झूठ, चोरी, पाप, बुराई, किसी प्रकार का कोई बुरा काम आज के दिन यदि कोई करता है तो उसका व्रत खंडित माना जाता है। शाम के समय प्रदोष काल का समय प्रारंभ होने से पहले ही आप एक बार फिर से स्नान करें। अगर स्नान करना संभव ना हो तो आप मुंह हाथ धोकर भी और साफ कपड़े पहनकर भी भगवान शिव की पूजा प्रदोष काल में कर सकते हैं। जहां तक संभव हो शाम की पूजा आपको आसपास के मंदिर में जाकर करनी चाहिए। शिवलिंग की पूजा करनी चाहिए। शिवलिंग पर आप जल से अभिषेक करें, गंगा जल, शहद, जो भी आप अर्पित कर सकते हैं सच्चे मन से, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, उपलब्ध हो, उसे आप भगवान शिव को अर्पित करें। फल, फूल, धूप, दीप, नैवेद्य आप अर्पित करें। घी का दीपक भगवान शिव के सामने जलाएं और उसके बाद आप वहीं पर बैठकर मंत्र का जाप करें। सुबह के समय चाहें तो आप जाप करें या ना करें, लेकिन प्रदोष काल के समय आप भगवान शिव के मंत्रों का जाप जरूर करें, तभी आपकी ये पूजा सफल मानी जाती है। कोई भी व्रत बिना मंत्रों के जाप के और कथा के अधूरा रहता है। शिवलिंग पर चढ़ाए गए जल को हो सके तो आप अपने साथ जो भी लोटा लेकर गए हैं उसमें रखकर लेकर आएं और उसे अपने घर के चारों कोनों में छिड़कें। आपके घर में यदि किसी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा है वो दूर होगी। घर की सुख समृद्धि को, खुशियों को अगर किसी की नज़र लगी है तो वो दूर होगी। शिवलिंग की परिक्रमा कभी भी पूरी नहीं की जाती है। सोम सूत्र को कभी लांघा नहीं जाता है। आपको इस बात का ध्यान रखना है। सोम सूत्र को लांघने से जीवन में बहुत सारी समस्याएं आ जाती हैं। वैवाहिक जीवन बहुत ज़्यादा दुखद हो जाता है। कई बार नौबत तलाक की भी आ जाती है। सोम सूत्र को लांघने से शरीर में रोगों की वृद्धि हो जाती है। बहुत सारी समस्याएं बिन बुलाए ही आ जाती हैं। सोम सूत्र कहते हैं शिवलिंग पर चढ़ाया हुआ जल या जो भी दूध वगैरह आपने चढ़ाया हुआ है वो जिस जगह से निकलकर नीचे गिरता है या जो नाली सी बनी होती है उसे सोमसूत्र कहते हैं। उस जगह को कभी भी लांघना नहीं चाहिए, आधी परिक्रमा ही करनी चाहिए। घर पर भी आप बिल्कुल इसी तरह से पूजा कर सकते हैं। शाम के समय, प्रदोष काल के समय आप व्रत की कथा जरूर पढ़े सुने। अब बात आती है कि किस प्रकार से आप आज के दिन कुछ विशेष उपाय कर सकते हैं। सबसे पहला उपाय है पति पत्नी को लेकर। कई बार पति पत्नी के बीच में संबंध बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते हैं, घर में आए दिन झगड़ा होता है, तो ऐसे में शुक्र प्रदोष व्रत रखना चाहिए। यदि आप प्रदोष व्रत ना भी रख पाएं तो प्रदोष काल में पूजा करके विशेष उपायों को करने से आपकी जो समस्या है वो दूर हो सकती है।
इसलिए प्रदोष काल के समय आपके आसपास जो भी शिव मंदिर हो वहां जाकर आप शिवलिंग पर एक लोटा गंगा जल अर्पित करके भांग, धतूरा और बेलपत्र अर्पित करें। उसके बाद आटे का एक चौमुखी दिया नंदी बाबा के सामने रखकर जलाएं। एक मुट्ठी हरी मूंग अगर आप नंदी बाबा के कानों में अपनी मनोकामना बोलते हुए अर्पित करते हैं तो नंदी बाबा आपकी मनोकामना भोलेनाथ तक जरूर पहुंचाते हैं और आपकी जो समस्या है, जो भी मनोकामना है वो भी पूर्ण हो जाती है। आप यकीन मानिए, इस उपाय को करने के बाद पति पत्नी के जो संबंध हैं वो मधुर होते चले जाएंगे। आज के दिन अधूरी मनोकामना पूर्ति के लिए शिवलिंग के पास आप एक चौमुखी दिया आटे का जरूर जलाएं, क्योंकि किसी भी मनोकामना पूर्ति के लिए आटे के दिए जलाने से कहा जाता है, एक तो आटे के दिए का मनोकामना से बहुत गहरा संबंध होता है। घी का या फिर तिल के तेल का चौमुखी दीपक शिवलिंग के पास जलाने से आपके जीवन की जो भी अधूरी मनोकामनाएं हैं या जो मनोकामनाएं कभी पूर्ण ही नहीं होती हो, वो मनोकामनाएं भी पूर्ण हो जाएंगी। आइए अब सुनते हैं शुक्र प्रदोष व्रत कथा। शुक्र प्रदोष व्रत की पौराणिक कथा के अनुसार किसी गांव में तीन मित्र रहते थे, एक राजकुमार, एक ब्राह्मण कुमार और एक धनिक कुमार। राजकुमार और ब्राह्मण कुमार विवाहित थे, जबकि धनिक कुमार का विवाह तो हो गया था, लेकिन उसका गौना अभी शेष था। एक दिन तीनों मित्र स्त्रियों के बारे में बातें कर रहे थे। एक ने कहा कि स्त्रियों के बिना तो घर भूतों का डेरा होता है। धनिक कुमार ने ये बातें सुनी तो उसे ये बात चुभ गई और उसने तुरंत गौना कराकर अपनी पत्नी को घर लाने का फैसला किया। उसने गौना कराने के लिए अपने माता पिता से कहा तो माता पिता कहने लगे कि बेटा, अभी शुक्रदेव अस्त हैं, शुक्रदेव डूबे हुए हैं, ऐसे में गौना कराना शुभ नहीं होगा। लेकिन वह नहीं माना और ससुराल पहुंच गया। वहां पर भी लोगों ने उसे समझाने का प्रयास किया, लेकिन वह जिद पर अड़ा रहा। उसकी जिद देखकर कन्या के माता पिता ने अपनी पुत्री के साथ उसे विदा कर दिया। जैसे ही वे बैलगाड़ी पर सवार होकर नगर से बाहर निकले कि वैसे ही बैलगाड़ी का एक पहिया टूट गया और बैल की भी एक टांग टूट गई। बैलगाड़ी से गिरने पर धनिक कुमार और उसकी पत्नी को भी चोट आई, लेकिन वे किसी प्रकार चलते रहे। कुछ दूर जाने पर कुछ डाकुओं ने उन पर हमला कर दिया और उनके पास जितना भी धन आभूषण थे वे सब कुछ लूट कर ले गए। जैसे तैसे वे दोनों अपने घर पहुंचे तो वहां पर पहुंचते ही धनिक कुमार को सांप ने डस लिया। वैद्य को बुलवाया गया। वैद्य ने उसकी हालत देखी तो कहने लगा कि अगले तीन दिन में ये मरने वाला है। इस बात की सूचना ब्राह्मण कुमार को मिली तो वह अपने मित्र के घर पहुंचा और उसके माता पिता से शुक्र प्रदोष व्रत रखने को कहा। तब धनिक पुत्र को पत्नी के साथ ससुराल भेजने का सुझाव भी उसने दिया। धनिक पुत्र ने वैसा ही किया और अपनी ससुराल पहुंच गया। फिर वहां से शुभ मुहूर्त में ही अपनी पत्नी को विदा कराकर वापस लाया। उसके बाद से दोनों पति पत्नी ने मिलकर शुक्र प्रदोष व्रत रखने प्रारंभ कर दिए और भगवान शिव की कृपा से उनकी हालत ठीक होने लगी और उनके सभी कष्ट भी दूर होते चले गए और उनके जीवन में सुख और समृद्धि आ गई।
इस प्रकार शुक्र प्रदोष व्रत के दिन जो भी भक्त प्रदोष व्रत रखता है और इस कथा को पढ़ता या सुनता है, भोलेनाथ उनके सभी दुख दूर करते हैं, उनका जीवन खुशहाल होता है, उन्हें सुख और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। प्रेम से बोलिए भोले शंकर भगवान की जय। ये थी शुक्र प्रदोष व्रत की तिथि और शुभ मुहूर्त की जानकारी। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।